So hello friends, welcome back to my another video. Well दोस्तों, finally कल इंडिया के अंदर Realme C51 device के लिए Android 14 early access update को रोल आउट किया गया था और यहाँ पे ये जो अपडेट है काफ़ी सारे यूज़र्स के डिवाइसेस में देखने को मिल चुका है। वैसे दोस्तों आप मुझे नीचे कमेंट करके बता सकते हो आपके डिवाइस में Android 14 early access update देखने को मिला है या फिर नहीं। अगर आपको ये अपडेट आपके डिवाइस में शो नहीं हो रहा है तो कैसे देखने को मिलेगा वो मैं आपको आगे वीडियो में बता देता हूँ। बट उससे पहले दोस्तों अगर आप लोग चैनल में नए हो, फर्स्ट टाइम विजिट किए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन कॉल में प्रेस कर लेना जिससे हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुँच सके। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। अगर आपके डिवाइस में Android 14 early access update show नहीं हो रहा है तो यहाँ पे टेंशन लेने वाली कोई बात नहीं है। देखो सिंपली आपको अपने डिवाइस के सॉफ्टवेयर अपडेट वाले सेक्शन में चले जाना है एंड वहाँ पर अपने डिवाइस को A dot thirty nine, A dot thirty seven, A dot thirty three या फिर ए डॉट ट्वेंटी सेवन के रिक्वायर्ड वर्जन यहाँ पे देखो इन चारों में से कोई सा में भी अपने डिवाइस को अपडेट कर लेना है। Then इसके बाद आपको आपके डिवाइस में Android 14 early access update देखने को मिल जाएगा। वैसे दोस्तों इस अपडेट को इंस्टॉल करने से पहले आपके डिवाइस में 60% बैटरी चार्ज होना कंपलसरी है एंड यहाँ पे 15 जीबी तक का स्टोरेज भी खाली रहना चाहिए। वैसे दोस्तों यहाँ पे मैं एक और इंपॉर्टेंट बात आप लोगों के साथ शेयर कर देना चाहता हूँ। देखो इस अपडेट को इंस्टॉल करने के बाद आपके डिवाइस में बग्स आ सकते हैं, ये मैं आप लोगों को पहले ही बता देता हूँ। यहाँ पे हीटिंग का प्रॉब्लम, लैगिंग का प्रॉब्लम आ सकता है, तो आपको अपने रिस्क में Android 14 early access update को इंस्टॉल करना है, ठीक है। वैसे दोस्तों मेरे ओपिनियन मानो तो आप लोग Realme UI 5.0 Android 14 official update का वेट करो, ठीक है। इसमें भी आप लोगों को Realme UI 5.0 के ऑल न्यू फीचर्स यहाँ पे देखने को मिल जाएंगे। बट आपको फिर भी अपने रिस्क में Android 14 early access update को इंस्टॉल करना है और आपको Realme UI 5.0 update को एक्सपीरियंस करना है, तो आप लोग सिंपल स्टेप्स में इस अपडेट को अप्लाई कर सकते हो, जो कि आप लोगों को वीडियो में शो हो रही होगी। वैसे दोस्तों इस अर्ली एक्सेस अपडेट का जो वर्जन है ना R M X three eight three zero fourteen C dot twelve यहाँ पे देखने को मिल जाता है, ठीक है। एंड इस अपडेट को इंस्टॉल करने के बाद आपके डिवाइस में Realme UI 5.0 के ऑल न्यू फीचर्स यहाँ पे देखने को मिल जाएंगे। चाहे हम लोग बात करें पेंटेनल सर्विसेज की, एकोमॉर्फिक डिजाइन की, सिक्योरिटी एंड प्राइवेसी की, ऑल न्यू फीचर्स आप लोगों को यहाँ पे देखने को मिल जाएंगे। वैसे बाकी यूजर्स आप मुझे नीचे कमेंट करके बताओ आपके डिवाइस में Realme UI 5.0 का ऑफिशियल अपडेट देखने को मिला है या फिर नहीं। और अगर आपको आपके डिवाइस में UI 5.0 official update देखने को मिल गया है, चाहे वो Realme का कोई भी डिवाइस हो, यहाँ पर आपका एक्सपीरियंस कैसा है Realme UI 5.0 update को इंस्टॉल करने के बाद, वो आप लोग मुझे नीचे कमेंट करके शेयर कर सकते हो। बाकी दोस्तों आप लोगों को नेक्स्ट वीडियो किस टॉपिक में चाहिए वो भी आप मुझे नीचे कमेंट करके बता सकते हो। एंड I hope आप लोगों को ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग और इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। अच्छी लगी है तो यहाँ पर एक लाइक जरूर करें। चैनल में नए हो, फर्स्ट टाइम विजिट करो तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन कॉल में प्रेस कर लेना जिससे हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। बाकी दोस्तों मैं मिलता हूं आपसे किसी और वीडियो में किसी और नए टॉपिक के साथ में। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।